योग का अर्थ क्या है? योग का अर्थ है जुड़ना, मन को वश में करना और वृत्तियों को शांत हो जाना ही योग है। योग आठ प्रकार का है। यम। यम शब्द से ही बना है संयम, यानी मर्यादित आचरण, व्यवहार। यम के पांच अंग हैं: अहिंसा, सत्य, असत्य, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। नियम। नियम का भी पांच अंग हैं: शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान। आसन। आसन महज शारीरिक कसरत या लचीलापन नहीं है। स्थिर सूक्ष्म आसन यानी शरीर की स्थिरता और मन के तल पर आनंद और सहजता ही आसन है। प्राणायाम। शरीर में सूक्ष्म प्राण शक्ति को विस्तार देने की साधना। योग याज्ञवल्क्य ने संहिता में प्राण आती सांस और अपान जाती सांस के प्रति सजगता के संयोग को प्राणायाम बताया है। सांस की डोर से हम तन मन दोनों का साध सकते हैं। प्रत्याहार। प्रत्याहार शब्द प्रति और आहार से बना है, यानी इंद्रियां जिन विषयों को भोग कर रही है, उनका आहार कर रही है, वहां से उसे मूल स्रोत स्व की तरफ मोड़ना। इंद्रियों की निरंतर दौड़ हमें ऊर्जाहीन करती है। इंद्रियों की दौड़ को त्याग कर मगन रहना प्रत्याहार है। धारणा। देशबंध चित्तस्य धारणा, यानी चित्त का एक जगह टिक जाना धारणा है। धारणा मन को एकाग्र करने की साधना है। धारणा ध्यान से पहले ही स्थित है। इसके कई स्वरूप है, जैसे प्राण धारणा यानी श्वास पर फोकस, ज्योति या बिंदु त्राटक आदि। ध्यान। योग सूत्र कहता है कि जब धारणा लगातार बनी रह जाती है तो ध्यान घटित होता है। ध्यान हम कर नहीं सकते, बल्कि यह घटित होता है। ध्यान वह अवस्था है जहां कर्ता, विधि या प्रक्रिया सब कुछ समाप्त हो जाती है, बस एक शून्यता होती है। समाधि। योग याज्ञवल्क्य ने संहिता में जीवात्मा और परमात्मा की समता की अवस्था को समाधि कहा है। Maharshi Patanjali कहते हैं कि जब योगी स्वयं के वास्तविक स्वरूप सत चित आनंद स्वरूप में लीन हो जाता है, तब साधक की अवस्था ही समाधि कहलाती है। यही योग का अर्थ है।